So hi everyone, this is Saurabh Thakur और आज हमारा नेक्स्ट लेक्चर है LITERARY CRITICISM की जो हमारी सीरीज चल रही थी लेक्चर्स की, उसका हमारा अगला लेक्चर है Matthew Arnold पे। Matthew Arnold आप सभी लोगों ने सुना होगा और इनकी आपने पोएम्स भी पढ़ी होगी, डवर बीच है, टायरेसिस है। पोएट्री तो बहुत अच्छी लिखा करते थे ये, लेकिन CRITICISM में Matthew Arnold का बहुत बड़ा नाम है, ठीक है। इनका जो किसी चीज को लिखने का या फिर क्रिटिसाइज करने का negatively as well as positively जो तरीका था वो आज हम देखेंगे, और किस राइटर के बारे में इनके क्या व्यूज रहे हैं उनके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं Matthew Arnold. ये इनका आप याद रख ले, 1822 में पैदा हुए, 1888 1888 में इनका देहांत हुआ। Was an English poet and cultural critic, cultural critic थे ये, ठीक है। Who worked as an inspector of schools. He was the son of Thomas Arnold. ये कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है क्योंकि रग्बी स्कूल जो है उसके ये हेडमास्टर थे और रग्बी चेपल से रिलेटेड इन्होंने इस टाइटल से कई वर्क्स भी लिखे हैं। तो Matthew Arnold has been characterized as a sage writer. Sage होता है संत प्रकार का आदमी, संत जैसा आदमी। A type of writer who chastises and instructs the reader on contemporary social issues, ठीक है जी। कंटेम्प्ररी यानी कि करंट टाइम में आपके आसपास जो कुछ भी सोसाइटी में इश्यूज चल रहे होते थे उसके बारे में Matthew Arnold ज्यादा बात करते थे, कुछ ऐसे मुद्दे ये उठाते थे और साथ में इंस्ट्रक्ट भी करते थे। इनका डिलाइट वाला इशू नहीं है, इनका इंस्ट्रक्ट करने का है, और ये मॉरलिस्ट भी था, ठीक है जी। Matthew Arnold was a moralist, यानी कि हर एक चीज जो कुछ भी हम लिख रहे हैं वो मॉरली सही होनी चाहिए, इनका ये मानना था। He wrote essays on various poets and was critical of the Romantics and Elizabethans, ठीक है जी। रोमांटिक राइटर्स और एलिजाबेथन राइटर्स जो थे उनके बारे में उनको इन्होंने क्रिटिसाइज किया है। यानी कि मैंने आपको पहले भी बताया, CRITICISM का मतलब सिर्फ नेगेटिवली नहीं होता है, पॉजिटिवली भी होता है। आप अपने व्यूज दे रहे हैं, आप अपने पर्सपेक्टिव से किसी को जज कर रहे हैं, उस तरीके का काम जो होता है वो क्रिटिक का होता है। His career can be divided into three phases. उससे पहले मैं आपको बता दूं कि theory, criticism, British history, culture studies और MAJOR WORKS की लिस्ट, ये सारे नोट्स है जो मैं प्रोवाइड करता हूं, आप सभी लोगों ने खरीदे भी होंगे। तो अगर आपने CRITICISM के या फिर BRITISH HISTORY के नोट्स अभी तक नहीं खरीदे हैं, थियरी, LITERARY THEORY आपके, आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, UGC NET या फिर आप PGT का एग्जाम देते हो या फिर सेट का एग्जाम होता है, सारी चीजों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पे आप क्लिक करके आगे का जो कुछ भी है उस नोट्स को खरीदने का जो सिस्टम है उसी में सब कुछ आपको दिया होगा, आप उसको बाय कर सकते हैं। चलो आगे चलते हैं। फेज वन की अगर मैं बात करूं, इसमें मैं आपको इसके इंपॉर्टेंट वर्क्स बता रहा हूं जो कि क्रिटिकल वर्क्स है, ठीक है। The preface to the poems 1853 जो सबसे पहला इसका वर्क है। उसके बाद ऑन ट्रांसलेटिंग होमर, ये भी इसका काफी इंपॉर्टेंट है, इसके सारे ईयर्स आप याद रखें, 1856।
The function of criticism very important, ठीक है, 1864 में ये आया है, ये इसका ईयर आपने याद रखना है। एसेज इन क्रिटिसिज्म ये भी इंपॉर्टेंट है, 1866 में इसकी सीरीज 1 आई थी, ठीक है। ये तो हो गया इसका फेज 1। अब आगे चलते हैं फेज 2 में। कल्चर एंड एनार्की 1869 बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वर्क है। इसके वर्क्स की कई बार क्रोनोलॉजी भी पूछी जा चुकी है नेट के एग्जाम में, तो इसके एक दो क्वेश्चंस तो आपके सिर्फ यहीं से इनके वर्क्स को याद करके और इसके जो ईयर्स है उनको याद करके यहीं से आपके क्वेश्चन पक्के हो जाएंगे। Culture and anarchy, literature and dogma 1873, and the study of poetry ये भी इंपॉर्टेंट है 1888, ठीक है। ये सारी चीजें आप याद कर लें। फेज 3 में अगर बात करें हम तो एसे इन क्रिटिसिज्म का सीरीज 2 हमारे पास आया, ठीक है। फेज 1, फेज 2, फेज 3, इतने वर्क्स इनके ईयर्स जरूर याद कर लेना। चलो आगे चलते हैं, थोड़ा सा लंबा हो सकता है लेक्चर, लेकिन Matthew Arnold as a literary critic में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। इस वीडियो में बने रहना, बहुत सारी चीजें आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो Matthew Arnold the Victorian poet and Victorian critic था, ये पोएट भी था, ठीक है जी, विक्टोरियन एज का, रोमांटिक एज के बाद जो एज I थी। Was the first modern critic, ठीक है जी, पहला मॉडर्न क्रिटिक था, and could be called the critics critic, यानी कि जो क्रिटिक्स है उनका भी क्रिटिक, <laughs> मतलब कि इसने जो लोग दूसरों को क्रिटिसाइज करते थे उनको भी नहीं छोड़ा, उनको भी इसने क्रिटिसाइज किया, ठीक है। तो बात काफी इंटरेस्टिंग है। Being a champion not only of great poetry but of literary criticism itself, सिर्फ ग्रेट पोएट्री का ही चैंपियन नहीं था ये, क्रिटिसिज्म का भी था ऑब्वियसली, इसलिए हम इसे पढ़ रहे हैं, इंपॉर्टेंट भी है हमारे लिए। इसके दो तीन जो कंसेप्ट है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो अभी आगे आएंगे, आपको मैं अच्छे समझाऊंगा। ही डिफाइंस क्रिटिसिज्म, अब इसने क्रिटिसिज्म की एक डेफिनेशन दी है जो कि कई बार एग्जाम में पूछी जा चुकी है, आगे भी पूछी जा सकती है, इसका ध्यान रखना। अ डिसइंटरेस्टेड, इस वर्ड को नोट करना, आगे हम इसको एक्सप्लेन करने वाले हैं। A disinterested endeavour to learn and propagate the best that is known and thought of in the world and thus to establish a current and fresh current of fresh and true ideas, ठीक है जी। ये डेफिनेशन आपने याद कर लेनी है। क्या है ये, क्या कहता है क्रिटिसिज्म, क्या है? एक डिसइंटरेस्टेड एंडेवर है। एंडेवर आपको पता ही है, कोई भी परिश्रम, कोई मेहनत वाला काम जब आप करते हैं, कोई आपका जो भी एक टास्क होता है। डिसइंटरेस्टेड एंडेवर टू लर्न, सीखने के लिए, and propagate the best that is known and thought in the world, यानी कि इस दुनिया में जो भी जाना गया है, ठीक है जी, known and thought in the in this world, उस चीज को सीखना, उस चीज को जानना और ज्यादा जानना ही क्रिटिसिज्म का मकसद है, ठीक है। And thus to establish a current of fresh and true ideas. और क्रिटिसिज्म से क्या निकल कर आता है, एक करंट फ्लो करता है किस चीज का, फ्रेश और ट्रू आइडियाज का। एक करंट को फ्लो कर, करवाने का उसका मकसद होता है एक क्रिटिक का, ठीक है। तो क्रिटिसिज्म को डिफाइन करता है एक, एक ये एक प्रकार का डिसइंटरेस्टेड एंडेवर है जिसमें आप सीखते हैं जो कुछ भी दुनिया में आज तक जाना गया है और इस दुनिया के बारे में, ठीक है, जो कुछ भी आज तक पता लगा है उस चीज को और अच्छे से सीखना और एक करंट को एस्टेब्लिश करना, किस चीज का, फ्रेश एंड ट्रू आइडियाज का एक करंट को एस्टेब्लिश करना। चलो मैंने कोशिश की इसको, इस डेफिनेशन को समझाने की, नहीं तो आप इसको सिंपली लर्न कर सकते हैं डेफिनेशन को, और कहीं भी आ जाए तो आपको पहचानना आसान हो जाए कि Matthew Arnold ने बात बोली है। अब समझते हैं कि डिसइंटरेस्ट क्या है। The term disinterest in the view of Arnold refers to being an impartial and just reader. ठीक है जी, जस्ट यानी कि जस्टिस से रिलेटेड, न्यायप्रिय, जो हमारा रीडर है वो न्यायप्रिय होना चाहिए और इम्पार्शियल होना चाहिए, यानी कि किसी भी प्रकार का भेदभाव उसे नहीं करना चाहिए। A critic needs to be free, ये बोलता है कि जब आप किसी को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, किसी वर्क को इंटरप्रेट कर रहे हैं, एनालाइज कर रहे हैं, क्रिटिसाइज कर रहे हैं, बात एक ही है, तो आपको क्या होना है, आपको कोई भेदभाव नहीं रखना है, यानी कि आपको प्रेजुडिसेस से बहुत दूर रहना है। प्रेजुडिस होते हैं कोई भी किसी प्रकार की धारणा जो हम किसी के बारे में बना लेते हैं, किसी के धर्म के आधार पे, किसी के जेंडर के आधार पे, और कुछ भी है। अगर मान लो आपके ऑफिस में कोई नई बॉस आ रही है, आपको पता लगता है कि वो औरत है, उससे पहले मर्द था, तो आप एक धारणा बना लेते हैं कि औरत है तो इरिटेटिंग होगी, है ना। आपने सिर्फ एक धारणा बना दी उसके जेंडर के बेस पे, तो वो प्रेजुडिस होता है। तो ये कहता है कि दो तरह के प्रेजुडिसेस से दूर रहना चाहिए एक क्रिटिक को, पहला है हिस्टोरिकल, दूसरा है पर्सनल। ठीक है जी, दो तरह के। अब ये इसको एक्सप्लेन करता है। Historical prejudice is when the critic resorts to view through the lens of past and neglects the present in the work. ठीक है जी, वो क्या कहता है कि जब एक क्रिटिक पास्ट यानी कि हमारा जो अतीत है, जो बीत गया, उसके नजरिए से चीजों को देखने लग जाता है और क्या चीज को नेग्लेक्ट करता है, जो कि प्रेजेंट टाइम में उस वर्क में चीजें है, मतलब कि जो आज के समय के अनुसार, आज के समय के नजरिए से हम उस चीज को देख सकते थे, वो क्रिटिक नहीं देखता है, बल्कि पास्ट उस पर हावी हो जाता है, यानी कि अतीत जो चीज हो चुकी होती है उसके आधार पे वो चीजों को क्रिटिसाइज करने लग जाता है, वो चीजों को एनालाइज करने लग जाता है। तो इस प्रेजुडिस से बहुत दूर रहने की जरूरत है। दूसरा है पर्सनल प्रेजुडिस। ठीक है जी, पर्सनल क्या हुआ, refers to a personal liking that can cloud judgement, यानी कि जजमेंट को जो धुंधला कर सकती है। पर्सनल तो ऑब्वियस सी बात है, आपका कोई दोस्त है, वो राइटर है, उसने बोला यार मैंने कुछ लिखा है, उसको तो क्रिटिसाइज कर दे और उस पर कुछ अपने रिव्यूज दे दे, है ना, लिटरेरी रिव्यू कुछ दे दे, तो आपका दोस्त है तो ऑब्वियसली आप पर्सनल प्रेजुडिस आपके पास होगा कि यार अपना दोस्त है तो अच्छा ही लिखना है। कोई आपका दुश्मन होगा तो उसके बारे में आपका पर्सनल ओपिनियन ये होगा कि यार इसके बारे में तो बुरा ही लिखना है। तो इन दो चीजों से आ, इन दो चीजों में हिस्टोरिकल और पर्सनल जो आपका प्रेजुडिस है, इसमें आपको डिसइंटरेस्टेड रहना है, यानी कि इसको आपको अवॉइड करना है। वही है वो Disinterestedness जिसकी वो बात कर रहा है। तो ये कहता है कि एक डिसइंटरेस्टेड, डिसइंटरेस्टेड का मतलब नहीं कि किसी चीज में इंटरेस्ट ही नहीं लेना, लेकिन बुरी चीजों में इंटरेस्ट नहीं लेना है आपने, यानी कि प्रेजुडिस, दो तरह के हिस्टोरिकल एंड पर्सनल, इसमें आपने इंटरेस्ट नहीं लेना है अगर आपने किसी चीज को सही तरीके से क्रिटिसाइज करना है, एनालाइज करना है, इंटरप्रेट करना है। ठीक है जी, He was the founder of the sociological school of criticism, ये भी आप याद रख, रख लेना, ठीक है, कहीं पे क्वेश्चन आ सकता है। आगे चलते हैं, उम्मीद करता हूं आप यहां तक समझ गए होंगे, है ना। अब देखते हैं यूज ऑफ डिसइंटरेस्टेडनेस क्या है, ये किस तरीके से इसको यूज करने की बात करता है या फिर जो कुछ भी कहता है। The theory of disinterestedness means to analyze a text objectively without consideration of any personal, social, political or religious interest. ठीक है जी, ये क्या कहता है कि डिसइंटरेस्ट, वही चीज जो मैंने आपको अभी समझाई कि डिसइंटरेस्टेडनेस का मतलब है किसी टेक्स्ट को ऑब्जेक्टिवली एनालाइज करना। ऑब्जेक्टिवली यानी कि सब्जेक्टिवली का उल्टा, सब्जेक्टिव हो गया पर्सनल, ऑब्जेक्टिव हो गया इम्पर्सनल, ठीक है, जिसमें आप अपनी पर्सनल बायस, पर्सनल जो आपकी लाइकिंग्स है उसको साइड में रख के काम करते हैं। तो ऑब्जेक्टिवली आपने किस चीज को without consideration of any personal, यानी कि आपने पर्सनल, सोशल, पॉलिटिकल या फिर रिलीजियस इंटरेस्ट, इन सारे इंटरेस्ट से दूर रहना है, इनको खुद से दूर रखना है अगर आप किसी चीज को अच्छे से एनालाइज करना चाहते हैं, क्रिटिसाइज करना चाहते हैं। The critic's work in his point of view should be to see the object as in itself it is, कि आपको उस ऑब्जेक्ट को यानी कि उस लिटरेरी वर्क को उसी तरीके से देखना चाहिए जिस तरीके से वो है, ठीक है, इस तरीके से नहीं कि वो किसने लिखा है, कब लिखा है, क्या है, नहीं, जैसा वो खुद में है उसकी खुद की पहचान आपने देखनी है। The act of criticism, Arnold continues, concerns two terms, curiosity and disinterestedness. कि criticism का जो एक्ट है, जब आप criticism करते हैं तो दो चीजें उसमें इंपॉर्टेंट है। पहली चीज है क्यूरियोसिटी, यानी कि यू शुड बी एक्साइटेड और उत्सुकता, यू आप उत्सुक होने चाहिए किसी चीज को जानने के बारे में, और डिसइंटरेस्टेडनेस तो मैंने एक्सप्लेन कर ही दिया है। The former seeks out what is best known and thought in the world. Curiosity आपको क्या जानने के लिए प्रेरित करती है कि इस दुनिया में क्या चीज है जो बेस्ट है, ठीक है, best known and thought in the world, इस दुनिया में ऐसी कौन सी चीज है जो बेस्ट है अपने आप में, जिसे सोचा जा सकता है, ठीक है, वो है curiosity, but which is not linked to any one practice. Therefore this curiosity must practice a disinterestedness that allows, तो ये जो क्यूरियोसिटी है इसको प्रैक्टिस करना चाहिए डिसइंटरेस्टेडनेस को, ठीक है, that allows for the free play of the mind, ताकि जिससे कि आपका माइंड बिल्कुल फ्री हो सके चीजों को एनालाइज करने के लिए। On all subjects that is address, that it addresses, that is criticism should not have an agenda. और कोई भी एजेंडा नहीं होना चाहिए criticism का, कि आपने पहले से ही एजेंडा डिसाइड कर दिया कि मैं इसी के हिसाब से इस वर्क को एनालाइज करूंगा या क्रिटिसाइज करूंगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको वर्क को उसके हिसाब से देखना पड़ेगा, उसी के हिसाब से उसको एनालाइज करना पड़ेगा। उसमें कई बातें निकलकर सामने आ सकती है, लेकिन कोई पहले से ही कोई बात फिक्स नहीं कर देनी है कि मैंने इसमें यही चीज ढूंढनी है, ठीक है। Therefore, the critic must free him or herself from practical considerations and concentrate on creating a current of true and fresh ideas. Practical considerations suggest Arnold. चलो, ये जो मेन चीज थी वो मैंने आपको समझा दी है इस पूरे पैराग्राफ में। इससे पहले भी मैंने आपको डिसइंटरेस्टेड के बाद जो भी बताया वही चीज इसमें है। आगे चलते हैं।
ये है जी हमारे लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज, the Touchstone Method. देखो जैस्पर नाम का कोई स्टोन होता है जिससे कि गोल्ड की प्योरिटी चेक की जाती है कि गोल्ड कितना प्योर है, तो वहां से ये टच स्टोन जो है ये उठाया है, ये जो टर्म है, ठीक है। अब देखते हैं सिंपली, अगर आपको मोटी भाषा में बताऊं इसको बिना पढ़े, तो टच स्टोन का मतलब है कि जब भी आप किसी टेक्स्ट को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, ठीक है, तो आप बड़े-बड़े राइटर्स के द्वारा बड़ी-बड़ी पोएम्स या बुक्स जो लिखी गई है, जो वर्ल्ड फेमस है, ठीक है, उनमें से जो मोस्ट फेमस या फिर जो सबसे ही मोस्ट इफेक्टिव जो पैसेजेस है उनको उठाइए, ठीक है। आप सिर्फ सीधा ये समझिए कि आपने नदी में जाना है, आपने मिट्टी को नहीं छूना, आपने पानी को नहीं छूना, आपने घास को नहीं छूना, आपने सिर्फ पत्थरों को चुनना है। यानी कि जो बेस्ट राइटर्स है, बड़े-बड़े होमर, होमर है या फिर शेक्सपियर है या फिर जिनका बहुत बड़ा नाम है, उनकी जो बेस्ट लिटरेरी पीसेस है उसके कोई पैसेज उठा लिया, कोई कोटेशन उठा ली, और उसके आधार पे आप जिस चीज को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, जिस वर्क को, उन पैसेजेस के आधार पे आपने उसको कंपेयर करना है उससे। अगर वो उसके जैसा है तो आप देखें कि हाँ ये बहुत बढ़िया है, अगर उससे बहुत ही ज्यादा गया गुजरा है तो आप, मतलब सीधी सी बात है कि आपको उन्हीं चीजों से कंपेयर करना चाहिए, यानी कि चार पांच चीजें आप उठा लो बड़े-बड़े राइटर्स की और उसी से आप सारे लिटरेरी वर्क्स को कंपेयर कर सकते हैं और क्रिटिसाइज कर सकते हैं। यही मुद्दा है इसमें, ठीक है। यानी कि गोल्ड की प्योरिटी अगर आपने चेक करनी है, यानी कि लिटरेरी वर्क की प्योरिटी और उसकी क्वालिटी और वैल्यू आपने चेक करनी है, तो आपको Touchstone Method यूज करना पड़ेगा, यानी कि ऑलरेडी जो बहुत ही अच्छा है उससे उसको आपको कंपेयर करना है। देखो, A touchstone can be a short passage from recognized masters' works used in assessing the relative merit of poetry and literature. The sense of the term was coined by Matthew Arnold. ठीक है जी, the study of poetry में इसने इसको coin किया है। In order to judge a poet's work properly, a critic should compare it to the passages taken. देखो वही बात है जो मैंने बताई, works of great masters of poetry, and that these passages should be applied as touchstone to other poetry. Even a single line or selected quotation will serve the purpose. तो यानी कि आप सिंगल लाइन भी ले सकते हैं, कोई कोटेशन भी ले सकते हैं, कोई पैराग्राफ भी ले सकते हैं, उससे आप कंपेयर कर सकते हैं जिस चीज को आप एनालाइज कर रहे हैं। The touchstone method involves comparing a poem to a touchstone, which is a black stone used to test the purity of gold. दिखा, ब्लैक कलर का स्टोन होता है जिससे कि गोल्ड की प्योरिटी को, उसकी शुद्धता को चेक किया जाता है। In this analogy, the touchstone represents the standard of excellence by which poetry should be judged. तो इसको एक एक्सीलेंस माना जाता है इन पैसेजेस को बड़े-बड़े राइटर्स के, जिसके आधार पे दूसरी पोएट्री को आप जज कर सकते हैं।
ठीक है। Arnold believed that the Touchstone method could help readers distinguish between good and bad poetry. तो Touchstone Method रीडर्स को हेल्प कर सकता है कि कौन सी गुड पोएट्री है और कौन सी बैड पोएट्री है, ठीक है। तो he argued that great poetry should possess a certain timeless qualities, कि ग्रेट पोएट्री में कुछ क्वालिटीज होनी चाहिए, जैसे कि सिंसियरिटी, सिंप्लिसिटी होनी चाहिए, हाई सीरियसनेस का होना बहुत जरूरी है, ठीक है। By using the Touchstone Method readers could identify these qualities in a poem and appreciate its greatness, ठीक है जी। उम्मीद करता हूं आप Touchstone Method समझ गए होंगे। ये दो इसके बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दे थे, Disinterestedness and Touchstone Method, याद रखना। चलो अब देखते हैं टी एस इलियट क्या बोलता है आर्नल्ड के बारे में, उसको प्रेज करता है और जिस तरीके से वो कंपैरिजन करता है आर्नल्ड अपने क्रिटिसिज्म में, उस चीज को बहुत प्रेज करता है टी एस इलियट और उसका जो एनालिसिस है उसको भी। और जो एलन टेट है, आपने न्यू क्रिटिसिज्म में मैंने पढ़ाया था आपको, उसने भी जो उसका ऐसे है टेंशन इन, इन पोएट्री, ये सारी चीजें मैंने एक्सप्लेन की है न्यू क्रिटिसिज्म वाले लेक्चर में। तो वो भी Touchstone Method को इमिटेट करता है, यानी कि उसको उसकी नकल करता है टेंशन इन पोएट्री जो उसने लिखा है, जिसमें वो कनोटेशन और डेनोटेशन की बात करता है। कनोटेशन यानी कि सिंबॉलिकल मीनिंग और डेनोटेशन यानी कि लिटरल मीनिंग। तो आप देख सकते हैं कि एलन टेट भी आर्नल्ड से इन्फ्लुएंस हुआ था और टी एस इलियट भी इसकी प्रेज कर रहा है। टी एस इलियट अगला लेक्चर होगा। तो आर्नल्ड के लिए पोएट्री जो थी एक क्रिटिसिज्म ऑफ लाइफ, ये भी इसकी बहुत फेमस कोटेशन है, that poetry is the criticism of life. Poetry जो है वो हमारी लाइफ का एक क्रिटिसिज्म है, यानी कि हमारी लाइफ को वो दर्शाती है, ठीक है, ये ये भी याद रख लेना। He claims that poetry is superior to philosophy. हाँ, अब ये एक और इंपॉर्टेंट बात बोलता है कि पोएट्री जो है वो फिलोसफी, साइंस और रिलीजन से सुपीरियर है। कैसे? Religion attaches its emotion to supposed facts and the supposed facts are failing it. कि रिलीजन जो है वो अपने इमोशंस जो है किसी its emotion to suppose facts, किसी फैक्ट से इमोशंस को जोड़ देता है, लेकिन वो फैक्ट जो होता है वो अपने आप में गलत होता है, ठीक है। But poetry attaches its emotions to ideas and ideas are infallible. यानी कि पोएट्री जो है अपने इमोशंस को आइडियाज से अटैच करती है, ना कि किसी फैक्ट से जो कि गलत हो, बल्कि आइडियाज से करती है और आइडियाज कभी गलत नहीं हो सकते, ठीक है। इनफेलिबल का मतलब जो कभी गलत नहीं हो सकते। तो इसीलिए पोएट्री जो है वो सुपीरियर है रिलीजन से, और science in his view is incomplete without poetry. तो ये बोलता है कि साइंस जो है पोएट्री के बिना इनकम्प्लीट है, ठीक है, इसीलिए ये पोएट्री को बेस्ट बताता है। He calls poetry the breath and final spirit of knowledge. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट कोटेशन है, ये भी याद रखना कि Matthew Arnold ने बोली है। आगे चलते हैं फटाफट। मॉरलिस्ट मैंने आपको बताया, ये इतना मॉरल्स पे ध्यान देता था कि आपकी पोएट्री में हर चीज ऐसी होनी चाहिए जो इंसान को कोई शिक्षा दे, ठीक है, ऐसी नहीं होनी चाहिए कि उसको सिर्फ वो एंटरटेन कर रही है, डिलाइट कर रही है, ठीक है। And very is essentially a moralist and has very definite ideas about what poetry should and should not be, कि पोएट्री कैसी और कैसी नहीं होनी चाहिए। A poetry of revolt against, a poetry of revolt against moral ideas, he says, ये कहता है कि ऐसी पोएट्री जो मॉरल आइडियाज के अगेंस्ट हो, यानी कि मॉरल आइडियाज का जो रिवोल्ट करती है, is a poetry of revolt against life की ऐसी पोएट्री जो है वो साक्षात पूरी हमारी जो लाइफ है उसी के अगेंस्ट वो रिवोल्ट कर रही है, अगर वो मॉरल आइडियाज के अगेंस्ट रिवोल्ट करती है, ठीक है। And a poetry of indifference to moral ideas is a poetry of indifference to life, यानी कि अगर मॉरल आइडियाज, वही बात है कि अगर उनसे, उनसे अलग वो जाना चाह रही है मॉरल आइडियाज से, तो यानी कि वो लाइफ के अगेंस्ट है टोटली। तो आर्नल्ड इवन सेंसर्ड, उसने अपनी ही पोएम जो ये एम्पेडोकल्स ऑन एटना जो पोएम है उसको इसने ओमिट कर दिया था अपनी वॉल्यूम से। उसने जब ये बाद में पढ़ी तो उसको लगा कि अरे ये तो मैंने कुछ गलत ही लिख दिया, इससे तो नुकसान हो जाएगा लोगों का। तो आप सोच सकते हैं कि ये कितना हाई लेवल का मतलब कि <laughs> शिक्षा देने वाला आदमी था, मॉरलिस्ट था, ठीक है। The reason he advances in the preface to, ठीक है जी, यहां से आगे आप इसको पढ़ सकते हैं, मेन चीज मैंने आपको समझा दी है। चलो, वैसे अगर आप, जब आप नोट्स लेंगे तो उसमें आपको और डिटेल में चीजें मिलेंगी, है ना। तो Aristotle says that poetry is superior to history. अब यहां पे एरिस्टोटल ने कुछ बात बोली थी, क्या बात बोली थी कि पोएट्री जो है वो हिस्ट्री से सुपीरियर है, since it bears the stamp of high seriousness and truth, क्योंकि पोएट्री में हाई सीरियसनेस होती है और सच्चाई भी होती है, ठीक है। उसी आइडिया को आर्नोल्ड ने आगे लिया और क्या कहा उसने, that true greatness in poetry is given by the truth and seriousness of its subject matter, कि पोएट्री में ग्रेटनेस कहां से आती है, कहां से आती है, सच्चाई से, सीरियसनेस से, उसका जो सब्जेक्ट मैटर है यानी कि जो उसका थीम है जिसपे वो पोएम लिखी गई है, उसकी जो सीरियसनेस और सच्चाई है, वही जो सच्चाई है यानी कि ग्रेटनेस को लेकर आती है पोएट्री में, ठीक है। According to Arnold, Homer is the best model of simple grand style. अब ये होमर के बारे में कुछ बात कर रहा है, ये भी आपने याद रखना है। ये कहता है कि होमर जो है वो सिंपल ग्रैंड स्टाइल का बेस्ट मॉडल है, बस इतना याद रखो, समझने की जरूरत नहीं है। मिल्टन क्या है, best model of severe grand style. तो कहीं क्वेश्चन आए सवियर ग्रैंड स्टाइल का बेस्ट मॉडल किसे बताया है, मिल्टन को। सिंपल ग्रैंड स्टाइल का किसको बताया है, होमर को, ठीक है। डेंटी को क्या बोला है, एग्जाम्पल ऑफ बोथ। डेंटे जो है वो दोनों ही चीजों का एग्जाम्पल, यानी कि सवियर ग्रैंड स्टाइल का भी और सिंपल ग्रैंड स्टाइल का भी। ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, ध्यान रखना। चौसर को क्या बोलता है, in spite of his virtues such as benignity, यानी कि बेनाइनिटी यानी कि करुणा, ठीक है, लार्जनेस, स्पॉन्टेनिटी, ये तीन चीजें उसमें थी, लेकिन चौसर में सीरियसनेस नहीं थी, ही लैक्स सीरियसनेस। ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है कि आर्नल्ड ने क्या बोला है चौसर के बारे में कि उसमें सीरियसनेस की कमी है, ठीक है। Burns too lacks sufficient seriousness. Burns, Robert Burns की भी ये बात करता है, उसको भी बोलता है कि उसमें भी सीरियसनेस की कमी है, याद रखना। Because he was hypocritical in the, uh, in that while he adopted a moral stance in some of his poems, in his private life he flautly flouted morality. कि moral, moral sense तो वो दिखाता था, लेकिन अपनी प्राइवेट लाइफ में मोरालिटी उसमें थी नहीं। सिंपल सी बात आप याद रखें कि बर्न्स को उसने, बर्न्स और चौसर के बारे में उसने कहा कि इनमें सीरियसनेस की कमी है। आगे और भी राइटर्स के बारे में इसने बातें बोली है, वो भी हम देखेंगे। He urged modern poets to look, uh, to the ancients and their great characters and themes for guidance. तो ये एंशिएंट यानी कि एक क्लासिक भी था, ये, ये कहता था कि जो एंशिएंट लोग हैं आपके उनको देखो, उनसे गाइडेंस लो, वो जैसा लिखते हैं उनसे आप इंस्पिरेशन लो, ठीक है। तो classical literature in his view possess pathos, कि क्लासिकल लिटरेचर में पैथोज होते हैं, moral profundity and noble simplicity होती है, ठीक है। और, अ, पैथोज यानी कि इमोशन से रिलेटेड, ठीक है। तो while modern themes arising from an age of spiritual weakness, कि मॉडर्न थीम्स जो है वो स्पिरिचुअल वीकनेस से निकल कर आते हैं, यानी कि कमजोरी, स्पिरिचुअल जो हमारी आध्यात्मिक जो कमजोरी है उससे निकल कर आता है, are suitable for only comic and lighter kinds of poetry, जो कि सिर्फ कॉमिक पोएट्री के काम आ सकती है लेकिन किसी, अ, सीरियस पोएट्री के काम नहीं आ सकती। And it, uh, and don't possess the loftiness to support epic और हीरोइक पोएट्री, यानी कि जो आज की, आज के टाइम की जो स्पिरिचुअल वीकनेस है उससे कोई एपिक या हीरोइक पोएट्री निकल कर नहीं आ सकती, बल्कि एक हंसने वाली पोएट्री निकल सकती है, ठीक है। आगे चलो। It is in his the function of criticism at the present time that Arnold says that criticism should be a dissemination of ideas. Dissemination होता है जब किसी चीज को स्प्रेड करना, फैलाना, तो dissemination of ideas criticism के बारे में कह रहा है। A disinterested endeavor to learn and propagate the best that is known, ये तो हम समझ ही चुके हैं, लेकिन dissemination of ideas भी इसने कहा है criticism को, ठीक है, आइडियाज को फैलाना। चलो, स्टडी ऑफ पोएट्री जो इसकी बुक है उसमें ये क्या बात बोलता है। To him poetry is the criticism of life, मैंने बता दिया है, governed by the laws of poetic truth and poetic beauty. किस तरीके, कौन से लॉज उसको गवर्न करते हैं, पोएटिक ट्रूथ और पोएटिक ब्यूटी के, याद रखना। It is in the criticism of life that the spirit of our race will find its stay and consolation. But Arnold says that the excellence of Chaucer's poetry is due to his sheer poetic talent. ठीक है जी, आर्नल्ड क्या कहता है कि चौसर की पोएट्री की जो एक्सीलेंस थी वो उसके टैलेंट की ही वजह से थी, ठीक है। This liberty in the use of language was enjoyed by many poets, but we do not find the same kind of fluidity in others. यहाँ तारीफ भी कर रहा है चौसर की, ध्यान रखना। क्रिटिसिज्म मैंने बताया था negative as well as positive. Negative ये है कि उसमें हाई सीरियसनेस की कमी थी, और पॉजिटिव इसमें इसने बता दिया कि उसके जो, अ, थॉट्स थे, उसका जो टैलेंट था वो बहुत ही अच्छा था।
Only in Shakespeare and Keats do we find the same kind of fluidity. ये बोलता है कि चौसर वाली जो फ्लूडिटी थी, उसका जो फ्लो था, उसकी जो फ्लेक्सिबिलिटी थी, वो सिर्फ हमें शेक्सपियर और कीट्स में देखने को मिलती है। Though they wrote without the same liberty in the use of language. इतनी लिबर्टी से उन्होंने लैंग्वेज को यूज नहीं किया जितना चौसर ने किया। Arnold praises Chaucer's excellent style and manner, but says that Chaucer cannot be called a classic since, unlike Homer, Virgil and Shakespeare, his poetry does not have the high poetic seriousness. वही वाली बात आ गई, उसका स्टाइल और मैनर की वो बहुत तारीफ करता है, लेकिन कहता है कि उसको हम फिर भी क्लासिक नहीं कह सकते चौसर को, क्योंकि उसमें हाई सीरियसनेस की कमी है। ठीक है, होमर, वर्जिल और शेक्सपियर में वो चीज नहीं है, उनकी वो तारीफ कर रहा है कि वो सीरियस लोग थे, वो सीरियस, हाई सीरियसनेस थी उनकी राइटिंग में, लेकिन चौसर में ये चीज नहीं थी। आगे चलते हैं, अब यहाँ पे ड्राइडन और पोप की एज के बारे में इसके क्या व्यूज है वो भी हम देखते हैं। ठीक है, The age of Dryden is regarded as superior so that of the others for sweetness of poetry. तो एज ऑफ जो ड्राइडन की जो एज थी उसको सुपीरियर बताता है किस चीज के लिए, स्वीटनेस ऑफ पोएट्री की, पोएट्री की स्वीटनेस उस वक्त बहुत अच्छी थी। Arnold asked whether Dryden and Pope, poets of great merit, are truly the poetical classics. हाँ जी, तो एटीन सेंचुरी के जो प्योरली पोएटिकल क्लासिक्स जो लोग थे वो थे Dryden and Pope, according to Matthew Arnold, याद रखना। He says Dryden's postscript to the readers in his translation of the Aeneid reveals the fact that in prose writing he is even better than Milton and Chapman. तो ड्राइडन को वो बोलता है कि प्रोज राइटिंग में वो मिल्टन और चैपमैन से भी कहीं ज्यादा बेहतर था। Arnold called Dryden as the glorious founder. ठीक है जी, याद रखना, ड्राइडन को क्या बोला है, ग्लोरियस फाउंडर, और पोप को क्या बोला है, स्प्लेंडेड हाई प्रीस्ट। ठीक है, स्प्लेंडेड हाई प्रीस्ट पोप को कहा है, याद रखना, इंपॉर्टेंट है। Of the age of prose and reason. ठीक है जी, प्रोज एंड रीजन की एज के जो स्प्लेंडेड हाई प्रीस्ट था वो पोप था और ग्लोरियस फाउंडर ड्राइडन था, याद रखना। Arnold says that Pope and Dryden are not poet classics but the prose classics. ठीक है जी, कि पोप और ड्राइडन कोई पोएट क्लासिक्स नहीं थे बल्कि प्रोज क्लासिक्स थे एटीन सेंचुरी के। As for poetry he considers Gray की भी बात करता है ये to be the only classic of poetry की अगर बात करें एटीन सेंचुरी की, तो उसमें जो क्लासिक जो आदमी था, राइटर था, वो था ग्रे, थॉमस ग्रे। ठीक है जी, याद रखना, बर्न के बारे में क्या बोला है, ग्रे के बारे में क्या बोला है, चौसर के बारे में क्या बोला है, ड्राइडन के बारे में क्या बोला है, अभी शेक्सपियर का भी आएगा। ठीक है, देखो बर्न्स के बारे में थोड़ा और देख लेते हैं। Burns is most at home in his native language, his poems deal with Scottish dress, Scottish manner and Scottish religion. याद रखना बर्न्स के बारे में ये बात बोली है कि उसकी जो पोएम है वो स्कॉटिश स्कॉटिश में ज्यादा डील करती थी। ठीक है, ये बोल रहा है कि भले ही वो नाइनटीन सेंचुरी के करीब जीता था, लेकिन उसमें एटीन सेंचुरी की एटीन सेंचुरी की लाइफ के बारे में उसकी जो पोइट्री थी वो ज्यादातर ऐसे लगती थी जैसे एटीन सेंचुरी में जिस तरीके से लिखी जाती थी उसी तरीके से उसने भी पोएम्स लिखी। चलो जी, शेक्सपियर के बारे में देखते हैं इसने क्या कहा है। प्रेजिंग शेक्सपियर, उसकी तो ऑब्वियसली प्रेज ही कर रहा है वो। क्या कहता है, in England there needs a miracle of genius like Shakespeare to produce a balance of mind. बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कोटेशन है, याद रखना, ठीक है, याद रखना इसको। क्या बोलता है, in England there needs a miracle of genius like Shakespeare to to produce a balance of mind. Quotation याद रखना। This is not bardolatry but praise tempered by a critical sense. In a letter he writes, I keep saying Shakespeare you are as obscure as life is. ये भी कोटेशन आपने याद रखनी है। uh, इसने एक सोनेट भी लिखा है ऑन शेक्सपियर। वो कहता है कि others abide our question, thou are free, thou art free. ये आपने सुना होगा कि आप बाकी सब में तो कोई ना कोई लिमिटेशन है, लेकिन आप तुम बिल्कुल फ्री हो। We ask and ask thou smilest and are still. हम पूछते रहते भटकते रहते तुम सिर्फ हंसते हो। आर्ट का मतलब आर, और बिल्कुल आराम से खड़े रहते हो, आउट टॉपिंग नॉलेज, नॉलेज में तुम टॉप कर जाते हो, ठीक है। तो ये सारी बात इसने शेक्सपियर के बारे में बोली है, ध्यान रखना। चलो अब लास्ट स्लाइड है ये, ज्यादा लंबा आपको खींचूंगा नहीं। कार्लाइल के बारे में बोला है, उसको कहा है मॉरल डेस्पेराडो। रस्किन को कहा है एन एसेंट्रिक। टेनिसन को कहा है his Maud was a lamentable production, क्योंकि चलो खैर मॉड के बारे में ही उसने बोला है, याद रखना ये कहीं पूछा जा सकता है। स्विनबर्न के बारे में क्या बोला है, अ सूडो शैली, सूडो यानी कि झूठा, ठीक है। शैली के बारे में कहा है Shelley was incoherent, a beautiful and ineffectual angel beating his luminous wings in vain. ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जा चुका है, ठीक है, ये भी आप याद रखना। शैली के बारे में ये लाइन आर्नल्ड ने कही है। For good literature both critical and creative powers are required. Creative, ये बात है जो इंपॉर्टेंट सी बात है इसने बोली है, हो सकता है कहीं पूछ ली जाए। For good literature both critical and creative powers are required. अच्छे लिटरेचर के लिए क्रिटिकल और क्रिएटिव पावर्स दोनों होनी चाहिए। Creative power is superior but without critical power it is rendered ineffective. Creative power superior है लेकिन बिना क्रिटिकल पावर के ये व्यर्थ है, किसी काम की नहीं है। टच स्टोन में क्या है जी, तीन पैसेजेस इसने कहां से, होमर से, तीन मिल्टन से, तीन डेंटे से और तीन शेक्सपियर से लिए थे, या फिर लेने के लिए कोई सजेशन दी थी कि ऐसे ऐसे बड़े बड़े राइटर्स से कोई पैसेजेस आप उठाएं, ठीक है, और उनको कंपेयर करें जो भी चीज आप क्रिटिसाइज कर रहे हैं उससे, ताकि पता लग सके कि सोना कितना प्योर है, यानी कि लिटरेरी वर्क में कितनी जान है, कितनी बात है, ठीक है। तो थियरी और क्रिटिसिज्म के लेक्चर्स कुछ ऐसे ही होते हैं, काफी गहराई से उन्हें समझना होता है और थियरी में कंसेप्ट्स को बहुत गहराई से समझना होता है और क्रिटिसिज्म में कि किस इंसान का कैसा जो है वो ओपिनियन है और कैसा उसका नजरिया है, पर्सपेक्टिव है और कैसी उसकी इवैल्यूएशन है, किस तरीके से इवैल्यूएट करता है चीजों को, किस तरीके से एनालाइज करता है और क्रिटिसाइज करता है और किस राइटर के बारे में उसने क्या-क्या बातें कही हैं। तो Matthew Arnold के भी दो कंसेप्ट्स भी थे, वो भी हमने समझे। तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोग इसे बहुत अच्छे से समझ पाए होंगे और मैं इसे अच्छे से समझा पाऊंगा, पा, पाया होगा, ठीक है। तो ठीक है, फिर आपको अगर नोट्स लेने होंगे तो आपको वो बहुत हेल्प करेंगे और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। और आगे आने वाले नोट्स पे भी मैं काम कर रहा हूं और तब तक के लिए आप सभी लोगों को ऑल द बेस्ट, ठीक है, thank you.